हाई गाईज वेल्कम बैक इस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने आपल के एरफोर्ट को कनेक्शन लेना है तो सभी के फोन में ब्लुटूट्स होता ही है और यह एरफोर्ट भी ब्लुटूट्स से ही कनेक्शन होते हैं तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप किसी भी एंडुटूइड में या फिर फीचर फोन में जैसे हम कीपैड वाला मुबाइल बोल लेते हैं उससे भी उसमें भी कनेक्शन कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको जाना है अपने डिवाइस के ब्लुटूट्स सेक्शन में जैसे के आप दिख सेकते हैं यह रहा मेरे जैसाYa क्यां की फोन आप का अभी व्लुटूट्स सेक्शन और आगर अपको अघर के करने हैं एरफोर्टwest तो सबसे पहले जैसे आप देख सकते हैं Apple के डिवाइस में लेड उपन करते ही इसका जो है पॉप आप शो होता है Android फोन में वो पॉप आप नहीं शो होगा इसको कनेक्ट करने के लिए और Android फोन में यह स्कैन भी नहीं होंगे सर्च जर्च में भी नहीं आएंगे तो वह इस कि आप देख सकते हैं अभी अभी राओ जैसे हम बटन प्रेस करते हैं तो यह जो लाइट है वो वाइड कलर की हो जाएगी तो अब यह लाईट हो गई वाइड कलर ही तो अब इस बटन को आपको 2-3 सेकिंड कर दबार के रखना है जस्ट आपको 2-3 सेकिंड तक जैसी आप प्रैस करके रखेंगे आप के एरपोर्स जो है अब के Android फोन में शो हो जाएंगे तो जैसी कि आप देख सकते हैं यहां पर अभीजो नहीं हो रहे तो यह मेरे earphones successfully connect हो जाएंगे तो अभी यह कहा रहा है good not pair तो एक बार मैं फिर 12 से retry कर दूँगा तो मेरे successfully pair हो जाएंगे तो जैसे कि यह आप लिख सकते हैं अब connection successful हो गया है और यह हो गया है connected और अब मैं इसे अपने ears में plug-in करके कुछ भी कर सकता हूँ मतलब समझ रहे हैं आप songs वगएरा प्ले कर सकता हूँ YouTube वगएर वीडियो वगएरा बाकी airports के जो feature है इनने detection कान से बाहर निकाल दिया तो गाना बंद हो जाएगा यह सारे features Android में काम नहीं करेंगी इस चीज को ध्यान में रखते हुए आप अपने Android phone के साथ अगर आप airports बाही करना चाते हैं तो इस चीज को ध्यान में रखते हैं मिलते हैं गाइस नेक्स्ट डे में यह जस्ट एक simple tutorial था कैसे हम Android phone के साथ अगर आपके पास हैं तो आप कैसे connect कर सकते हैं So thanks for watching मिलते हैं नेक्स डे में Thank you so much guys